हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल electrical hub में। दोस्तों यहाँ पे हम बात करेंगे, यहाँ पे ये हमारे दो तरीके के कन्वर्टर होते हैं। इलेक्ट्रॉनिक में इन दो कन्वर्टरों का इतना ज़्यादा यूज है क्योंकि कई लोग क्या होता है, यूज तो इसका ज़्यादा होता है बहुत, लेकिन कई लोगों को इसको यूज कहाँ पे करना है, किस तरीके से करना है, उन चीज़ों का नॉलेज बहुत कम होता है। तो दोस्तों चैनल में बने रहें और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना, ताकि मेरा उत्साहित ऐसे बढ़े रहे और आपके लिए मैं एक से एक यूजफुल जानकारी वाली वीडियो को अपलोड करते रहूँ और बनाते रहूँ। अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और बेल आइकन का बटन दबा देना, जिससे होता क्या है, मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाते हैं, जिससे आप इलेक्ट्रॉनिक में अप टू डेट रहेंगे। कुछ ना कुछ आपको इस चैनल में सीखने को मिलेगा और काफ़ी कुछ आप इस चैनल से सीख सकते हैं, क्योंकि मेरे इस चैनल में 300 प्लस वीडियो अपलोड हो चुकी हैं और हर टॉपिक में वीडियो अपलोड है और जिन पर नहीं है कोशिश करता हूं कि मैं हर एक टॉपिक पे मेरी वीडियो अपलोड रहे। तो यहाँ पे देख सकते हैं दो तरीके के यहाँ पे कन्वर्टर होते हैं, ये सिमिलर ही दिखते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, लेकिन दोनों हैं अलग। इससे पहले मैंने एक एलसीडी रिपेयर करी थी, उसमें भी इसके बारे में थोड़ी जानकारी दी थी, लेकिन वो मैंने एलसीडी पे ज़्यादा फोकस था, लेकिन इस वीडियो में इन दो ही कन्वर्टर के बारे में हम ज़्यादा डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, दोनों सिमिलर हैं, इनको हम step down step up converter buck या बूस्टर कन्वर्टर के नाम से जानते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं सेम दिखेंगे आपको ये देखने में, यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये ये आपको सब सेम ही दिखेंगे। यहाँ पे कोई ऐसा नहीं होगा कि यहाँ पे कुछ अपर या डाउन है। जो मेनली इसमें कंपोनेंट यूज किए जाते हैं वो आपको सेम मिलेंगे, बस इसकी अरेंजमेंट थोड़ा आगे पीछे हो सकती है, वो चीज़ अलग है। तो अब हम इस पर बात करते हैं, पहले इसको यहाँ पे देख सकते हैं किसको हम क्या कहते हैं और कैसे पहचानेंगे। तो दोस्तों एक होता है buck converter और इसको हम step down converter भी कहते हैं। यानी इसका मतलब ये होता है कि ये step down यानी ज़्यादा वोल्टेज को ये क्या करेगा, कम करेगा। अगर कोई वोल्टेज बहुत ज़्यादा है या जितनी इसकी लिमिट है उस हिसाब से ज़्यादा है तो उसको क्या कर देगा, ये कम कर देगा। अब हम एग्जाम्पल ले लेते हैं।
एग्जाम्पल ले लेते हैं। सपोज करो ये ज़्यादा को कम कर रहा है, कहीं पे हमें 30 वोल्ट प्रेजेंट मिल रहे हैं, 30 वोल्ट यहाँ पे हमें प्रेजेंट मिल रहे हैं और हमको वहाँ पे 5 वोल्ट, 4 वोल्ट, 2 वोल्ट, 60 वोल्ट, 7 वोल्ट, 9 वोल्ट, 12 वोल्ट, 14, 15 जो भी चाहिए हम इस वाले step down वाले कन्वर्टर से ले सकते हैं। और अगर हम step up की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, इसके नाम से ही पता चलता है step up यानी बूस्टर कन्वर्टर, यानी ये कम वोल्टेज को, सपोज करो कहीं पर हमारा 5 वोल्ट है, उससे हमें चाहिए 12, 16, 17, 24, 25, 30, 35, जो भी वोल्टेज चाहिए जो इसकी मैक्सिमम रिक्वायर होगी, तो वहाँ पे ये आपको 5 वोल्ट से बढ़ा करके उतने वोल्ट यहाँ पे ये दे देगा जितने भी आपको चाहिए होगा। 3 एम्पियर तक ये आउटपुट को प्रोड्यूस करता है, यानी मैक्सिमम जो रेटिंग है इसकी करंट की वो है 3 एम्पियर। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं ये आपका हो गया। अब हम यहाँ पे बात करते हैं कि कौन सा हमारा step up है, कौन सा step down है, क्योंकि इस कन्वर्टर में लिखा नहीं होता है तो आप कैसे पहचानेंगे। तो यहाँ पे सिंपल सा मैं एक आपको आइडिया बताता हूँ कि किस तरीके से आप यहाँ पर पहचान सकते हैं। सबसे पहले आपको ये नोट करने हैं इनपुट इनपुट। दोस्तों ये एसी के लिए नहीं होता है, ये भी आप ध्यान रखें, ये केवल डीसी वोल्टेज इन करके डीसी वोल्टेज को ही आउट करता है, ना कि एसी वोल्टेज लेके डीसी देगा, ना ही डीसी वोल्टेज लेके एसी देगा, डीसी ही लेगा और डीसी ही देगा। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये दोस्तों इनपुट इसके और आउटपुट दोनों पे आप नोट करें, जब भी जो कन्वर्टर आपको यूज पे लेना होगा उसको आप देखें, इनपुट और आउटपुट को आप ध्यान करें। और आपको यहाँ पे इनपुट आउटपुट को ध्यान में रखने के बाद इन दो कैपेसिटरों के ऊपर भी आप नोटिस करें, इनपुट और आउटपुट में जो हमारे कैपेसिटर यहाँ पे यूज किए गए हैं उनको भी यहाँ पे ध्यान में रखें। ये जो भी कैपेसिटर हमारे यूज किए गए हैं इनपुट और आउटपुट में, यही आपको बताएंगे कि कौन सा हमारा इनपुट मतलब step up है, कौन सा हमारा step down है। सपोज करो यहाँ पे ये इनपुट है, इनपुट में हमारा यहाँ पे देख सकते हैं 50 वोल्ट, ये 50 वोल्ट लिखा है और यहाँ पे लिखा है इनपुट, इनपुट कहाँ गया इसका, ये रहा इनपुट में यहाँ पे लिखा है दोस्तों आपका 35 वोल्ट। मैं इसका कलर अलग कर देता हूँ, एक मिनट। इसका इनपुट है दोस्तों 50 वोल्ट, इसका इनपुट है 35 वोल्ट, यहाँ पे ये देख सकते हैं। तो यहीं से आपको फ़र्क पड़ गया होगा पता कि इनपुट कैसा है। और इसका जो आउटपुट है वो है 35 वोल्ट और इसका जो आउटपुट है वो है दोस्तों 50 वोल्ट।
तो इससे हमें क्या फ़र्क में देखने को मिल रहा है यहाँ पे देख सकते हैं। जो buck converter है यानी step down है, उसका इनपुट के साइड में ये इनपुट ये रहा, इनपुट के साइड में 50 वोल्ट है, आउटपुट के साइड में यहाँ पे देख सकते हैं 35 वोल्ट है। यानी ये ज़्यादा वोल्ट लेके कम वोल्ट देगा, क्योंकि आउटपुट में हमारा कम वोल्टेज का कैपेसिटर लगा हुआ है और इनपुट में ज़्यादा वोल्टेज का कैपेसिटर लगा हुआ है। इसका मतलब यह है इनपुट पर ज़्यादा वोल्टेज होनी चाहिए और आउटपुट पर कम होनी चाहिए, यानी ये step down करेगा, ज़्यादा वोल्टेज को कम करेगा। आप सिंपली यहाँ से ऐसे इसको पहचान सकते हैं। अब हम बूस्टर कन्वर्टर की तरफ को चलते हैं तो इसका इनपुट यहाँ पे है, देख सकते हैं ये हमारा इनपुट है, इनपुट पर 35 वोल्ट है और ये है आउटपुट, आउटपुट पर हमारा 50 वोल्ट है। तो इसका मतलब ये है कि 35 वोल्ट इनपुट पर है, आउटपुट पर 50 वोल्ट है। इसका मतलब ये है कि कम वोल्टेज 35 वोल्ट का हमारा छोटा कैपेसिटर लगा है तो वहाँ पे हमें कम वोल्टेज की रिक्वायर है, और आउटपुट जो इसका मैक्सिमम 50 वोल्ट का कैपेसिटर लगा हुआ है तो इसके आउटपुट पर वोल्टेज जो होंगे वो क्या होंगे, इनपुट से ज़्यादा हम कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप पहचान सकते हैं कि ये step up converter है, ना कि step down converter है। यहाँ पे ये हो गया। बाकी अगर हम इसमें जो यहाँ पे यूज किया गया है आईसी यहाँ पे देख सकते हैं, उसके नंबर से भी इसे फाइंड आउट कर सकते हैं। दोनों के नंबर इसमें अलग-अलग लगे हुए हैं। बाकी आपको पता है कि जो भी हमारा buck converter step up step down कहीं पे भी सर्किट लगे होता है किसी भी एलसीडी में बैकलाइट को चलाने के लिए या कहीं पे भी, तो वहाँ पे आपने क्या देखा होगा, एक मॉसफेट देखा होगा, एक ड्राइविंग आईसी देखी होगी, इसमें इनबिल्ट है दोनों, साथ में कॉयल देखी होगी, डायोड देखा होगा और कैपेसिटर देखा होगा। तो इसमें वो सारी चीज़ यहाँ पे प्रेजेंट हैं। बाकी वोल्टेज को मैनेज करने के लिए दोस्तों यहाँ पे ये देख सकते हैं एक प्रीसेट दिया हुआ है। अगर आप यहाँ पे बूस्टर कन्वर्टर को यूज करते हैं, यानी यहाँ पे आप 5 वोल्ट इनपुट करके अगर आपको ज़्यादा वोल्ट चाहिए, सपोज करो यहाँ पर 5 वोल्ट इन करके, यहाँ पर 5 वोल्ट आपने डीसी इन करके और ज़्यादा वोल्ट आउटपुट में चाहिए, तो इस प्रीसेट को आप क्लॉक वाइज घुमाएंगे तो वोल्टेज आपके इंक्रीज होंगे और आप एंटी क्लॉक वाइज घुमाएंगे तो वोल्टेज आपके डिक्रीज होंगे। तो आप उसको चेक कर सकते हैं कि वोल्टेज आपके अप डाउन हो रहे होंगे और जितने वोल्टेज आपको आउटपुट में चाहिए उस हिसाब से इस प्रीसेट से घुमा करके वोल्टेज को सेट कर सकते हैं और जो भी आपको आउटपुट चाहिए होगा वो आप इसका यूज में ले सकते हैं। तो ये तो हो गया हमारा यहाँ पे जो step up और step down converter होते हैं उसके बारे में जानकारी। अब हम बात करते हैं कि इसको हम कहाँ कहाँ पे यूज कर सकते हैं, कहाँ पे नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो यूज है दोस्तों बहुत ज़्यादा यूज है।
अगर आप इसको सही जगह पे यूज कर सकते हैं तो मैं इन दोनों के ही लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा। अगर आपके लोकल मार्केट में ये मिल जाते हैं तो आप वहां से परचेस करें, वरना अमेजोन पर ये ऑनलाइन आपको काफ़ी अच्छे प्राइस में देखने को मिल जाते हैं। वैसे तो मार्केट में सस्ते मिलेंगे ये आपको देखने को, लेकिन अगर आप इसको बल्क में ख़रीदते हैं तो ऑनलाइन भी आपको काफ़ी सस्ते देखने को मिलेंगे, जहाँ पर आप पाँच से दस पीसों को इसको ख़रीद सकते हैं। तो, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा, आप वहां से जा कर के परचेस कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि इसका यूज हम कहाँ पे कर सकते हैं। तो दोस्तों किसी भी सर्किट में सपोज करो कहीं पे कोई ऐसा सर्किट है और वहाँ पे हमारा कोई ऐसा सेक्शन फॉल्टी हो गया है। सपोज करो कहीं पे एलसीडी भी होती है, कई एलसीडी में आपको पता है कि हमारे या तो 19 वोल्ट से एडाप्टर से चलती है या 12 वोल्ट से चलती है या 24 वोल्ट से चलती है। तो वहाँ पे हमारे क्या होता है, बहुत सारे इस तरीके के step up और step down converter को या वहाँ पे ऐसा सर्किट को डिजाइन किया जाता है तीन चार जगह। तो उस केस में क्या कर सकते हैं आप, चाहे वो कंप्यूटर हो, मदरबोर्ड हो कंप्यूटर का, या लैपटॉप हो, या कोई भी ऐसा मदरबोर्ड हो, तो उस टाइम पे क्या करते हैं, हमारी मेन जो हमारा रेगुलर ragulater सेक्शन है वो फॉल्टी हो जाता है। तो उस केस में क्या होता है, हमारा सपोज करो 19 वोल्ट से कोई चीज़ चल रहा है, वहाँ पे हमें 12 वोल्ट भी चाहिए, 5 वोल्ट भी चाहिए और 3.3 वोल्ट भी चाहिए। या तो आप ऐसा कर सकते हैं कि हमारा क्या होता है, वहाँ पे एक ड्राइवर आईसी 19 वोल्ट ले करके आपके दो वोल्टेज निकालती है, या 12 वोल्ट भी निकालेगी, 5 वोल्ट भी निकालेगी। तो आपके अगर ये आईसी ख़राब है, या तो ये आप रिप्लेस करें सिंपली, आप अगर इसको लगाना चाहते हैं तो इनपुट पर आप इसको 19 वोल्ट दे दें, यानी step down वाला आप इस पर लगा लें। इनपुट पर 19 वोल्ट दे दें, आउटपुट में आप 12 वोल्ट दे दें। और 12 वोल्ट से अगर एक ही आईसी से निकल रहे हैं तो आपको यहाँ पर दो लगाने पड़ेंगे, 3.3 भी यही निकाल के दे रहा है तो तीन लगाने पड़ेंगे। अगर ये खाली 12 वोल्ट बना के दे रहा है, उसके बाद बाकी वोल्ट अपने आप निकल जा रहे हैं, तो उसके बाद आप सिंगल लगाएं, 19 वोल्ट से 12 वोल्ट को बना दें और 12 वोल्ट आपके 5 वोल्ट और 3.3 volt, 1.1 volt, 1.8 volt, core voltage, ramp voltage सारे प्रेजेंट वो कर देगा। तो यहाँ पे जो ये सर्किट है, ये छोटे से दो, ये काफ़ी यूज में है। आप इसको लैपटॉप पे, कंप्यूटर पे, एलईडी पे और कई जगह पे आप जो हमारे मदरबोर्ड्स होते हैं वहाँ पे या कोई चीज़ नहीं मिल पाता है हमें, उस केस में आप यहाँ पे इसको यूज कर सकते हैं। कई जगह पर अगर आपको अठहत्तर जीरो पाँच कहीं पर अवेलेबल नहीं हो रहा है, कुछ ऐसी सिचुएशन आपकी फंसी पड़ी है कि आपको 12 वोल्ट 18 वोल्ट से 5 वोल्ट चाहिए, वहाँ पर अठहत्तर जीरो पाँच ख़राब हो गया है और आपके पास ये है, तो इसको भी आप यूज कर सकते हैं अठहत्तर जीरो पाँच की जगह। अठहत्तर जीरो पाँच, अठहत्तर जीरो आठ, अठहत्तर जीरो बारह, कहीं पर भी आप इसको यूज कर सकते हैं।
और ये अठहत्तर जीरो पाँच आठ और बारह के तरह वोल्टेज आउटपुट देने का काम ये करेगा। लेकिन इसका उपयोग अठहत्तर जीरो पाँच पर तभी करें जब आपके पास रेगुलेटर नहीं मिलता है। बाकी आप ऐसे वोल्टेज जो बहुत ही कम वोल्टेज होते हैं, कोर वोल्टेज इससे निकाल सकते हैं, रैम वोल्टेज इससे निकाल सकते हैं। आपके माई मेन आईसी को जो 3.3 वोल्टेज बनते हैं वो आपके निकल सकते हैं। कोई सा भी मदरबोर्ड हो वहाँ पर आप इसका वोल्टेज आप निकाल सकते हैं। इंडक्शन में इसको यूज कर सकते हैं, वहाँ पे भी हमारा अठहत्तर जीरो पाँच होता है। चिमनी पे यूज कर सकते हैं, वहाँ पे भी हमारा होता है। L C D L E D पे तो यूज कर ही सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे हमारा मेन बोर्ड से जो वोल्टेज हमारे अलग-अलग बनते हैं उसके तरफ को बन सकते हैं। पैनल वोल्टेज मैंने इससे पहले दिखाया था किस तरीके से हमने 19 वोल्ट से यहाँ पर 12 वोल्ट पैनल के वोल्टेज बनाए थे, इन दो, इन, इनसे यहाँ पे देख सकते हैं, क्योंकि मैंने step down करा था यूज, वहाँ पे 19 वोल्ट इनपुट थे और 12 वोल्ट हमें आउटपुट चाहिए था। पैनल वोल्टेज हमने इससे बनाए थे क्योंकि पैनल में भी हमारा पूरा यही चीज़ लगा हुआ था जितना ये है, तो ये हमारा ख़राब हो गया था तो हमने इसके जगह पे ये यूज पे ले रखा है। तो इस तरीके से आप इसको बहुत सारी जगह पे यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आप इसको यूज में ज़्यादा से ज़्यादा लें, क्योंकि जितना ज़्यादा यूज में लेंगे तो ये ऐसी बहुत सी जगह आपको ये काम करके देगा। कहीं कहीं पर दोस्तों आप इसे प्रोजेक्ट पे भी यूज कर सकते हैं। सपोज करो आपने बैटरी के 3.7 वोल्ट लिए और कहीं पर आपको 12 वोल्ट की ज़रूरत है या 5 वोल्ट की ज़रूरत है, 24 वोल्ट की ज़रूरत है, तो ये वो बैटरी के वोल्टेज आप इसके साथ कनेक्ट करके बूस्ट कर सकते हैं। या कहीं पर आपके पास 12 वोल्ट की बैटरी है तो उसको डाउन करके आप 5 वोल्ट, 3.3 वोल्ट उसका भी उपयोग यहाँ पर ले सकते हैं। तो आप प्रोजेक्ट के तौर पर भी यूज कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे ये दोनों यहाँ पे छोटे से हमारे कन्वर्टर हैं दोनों। आशा करता हूँ कि आपको काफ़ी अच्छे से इन दोनों के बारे में समझ में आ चुका होगा। जानकारी कैसी लगी कमेंट करके बताना, और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना। किसी और टॉपिक में अगर आपको सेपरेटली वीडियो चाहिए तो दोस्तों कमेंट करना, मैं उसमें भी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर इनको बाय करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, आप वहाँ से जाके परचेस कर सकते हैं।